हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands and spiritual union. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर एक प्लानिंग आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, एक डिसाइडिंग सा किसी चीज़ को लेकर फेस रह सकता है। और देखिए जो भी आप डिसीजंस, चॉइसेस लेना चाह रहे हैं या फिर प्लानिंग कर रहे हैं, कहीं करंट सिचुएशन पे आप इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। Long term planning, long term goals आप ज़्यादा बनाते हुए दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि फ्यूचर के ऊपर आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट प्लानिंग हो सकती है, डिफरेंट डिसीजंस हो सकते हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन थ्री ऑफ वॉन्ड्स के नीचे स्पिरिचुअल यूनियन का कार्ड कहता है कि या तो किसी कोवर्कर, कुलीग के साथ आपका पीछे कुछ इशू हुआ, मसला हुआ, उसको आप रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड एक प्लानिंग आप करना चाह रहे हैं। या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप किसी के साथ पार्टनरशिप में कोई काम करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सपोर्ट, कोई हेल्प या तो किसी कोवर्कर, किसी लव्ड वन से आप लेना चाह रहे हैं या फिर देना चाह रहे हैं, और इसी से ही रिलेटेड प्लानिंग देखिए कुछ लोगों के लिए रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे मैं फिर से कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, या फिर किसी भी चीज़ को लेकर अगेन लॉन्ग टर्म गोल्स आप बनाना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए एक वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज भी इस वीक रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार भी आप कर रहे हैं, ये इंतज़ार भी सबके लिए डिफर करेगा।
कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी किसी चीज़ के लिए, उसके आउटकम का आप वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी न्यूज़, फ़ोन कॉल, मैसेज का आप वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि राइट टाइम का आप वेट कर रहे हैं, जो भी आप फ्यूचर के लिए चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेने के लिए। तो देखिए ओवरऑल बहुत एक्टिव एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई नहीं दिख रही हैं। कहीं थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी आप पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक पैसिव एनर्जीज में आप ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of wands and disruption. और देखिए डिसरप्शन का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में आप किसी लेवल पे टूटा हुआ, बिखरा हुआ महसूस करते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक डिस्टर्बिंग सी एनर्जीज मन ही मन रह रही हैं, जहाँ पे एक उथल पुथल, एक you know फिर से मैं कहूँगी परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन डिसरप्शन का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को आपने बहुत शिद्दत, बहुत प्यार से बनाया और इस वीक कहीं आपको ऐसा लग रहा है कि वो चीज़ टूट गई है, और ये भी सबके लिए डिफर करेगा। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एक बर्डन, एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए जब भी, भी ये कार्ड आते हैं हम यही कहते हैं कि सबसे पहली बात हो सकता है आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हैं, आप अपना तो काम कर ही रहे हैं, आप लोगों का भी काम कर रहे हैं, आप लोगों को ना नहीं कह पा रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ Capricorns तो इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, थोड़ा सा अपना बर्डन ऑफलोड करें और बहुत ही प्यार से लोगों को ना कहना सीखें। और देखिए जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर परेशान कर रही हैं, आप उनको let go करके या फिर उनसे अपना फोकस शिफ्ट करके उन चीज़ों पे अपना फोकस करें जो अच्छी हैं या फिर जो आपके हिसाब से चल रही हैं। एंड यकीन मानिए जैसे ही आप अपना फोकस शिफ्ट करेंगे आप बेटर भी फील करना शुरू कर देंगे, क्योंकि मैंने हमेशा कहा है हम सब लोग एनर्जी बीइंग्स हैं, जिस चीज़ पे भी बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं वही हमारी लाइफ में बढ़ती है। और जब भी भी कोई चीज़ हमारे हिसाब से नहीं होती है या हमें परेशान कर रही होती है और हम उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं तो उसी परेशानी को कहीं हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। और टाइम बीइंग ही जब हम अपना फोकस शिफ्ट करते हैं तो कहीं एक बेटर एनर्जीज़ में हम वाइब्रेट करते हैं और फिर बेटर एनर्जीज़ भी यूनिवर्स से हम लेकर आते हैं अपने लिए। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए बैलेंस का कार्ड है।
तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि जो भी इशू स्पेसिफिकली आप अपने पर्सनल फ्रंट में इस वीक महसूस कर रहे हैं, उसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि आप कोई चीज़ बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं। और देखिए, जब भी भी कोई भी चीज़, चाहे वो जितनी भी अच्छी हो, उसको हम प्रोपोर्शन से ज़्यादा करते हैं, एक डिसबैलेंस आता है और फिर एक परेशानी भी हम अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। जैसे कि खाने में नमक बहुत अहम है, लेकिन जब यही नमक ज़रूरत से ज़्यादा होता है और जितना ज़्यादा होता है उतना ही उस खाने को वो ख़राब करता है। तो नटशेल में एक बैलेंस्ड एनर्जीज़ में आप रहें, कुछ भी आप ओवर कर रहे हैं तो उसमें एक मॉडरेशन इस वीक आप ज़रूर लेकर आएँ और अगर ऐसा आप कर पाएंगे तो भी इस वीक की एनर्जीज़ को आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ब्राउन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।